Hello everyone, मैं हूं ममता, स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
तो फ्रेंड्स, आज के सैंडविच बनाने के लिए हमने सबसे पहले बारीक कटा प्याज लिया है, बारीक कटी शिमला मिर्च, बारीक कटे टमाटर और दो से तीन बड़ा चम्मच ली हैं ये तीनों चीज़ें मैंने, और कम ज़्यादा कर सकते हैं क्वांटिटीज़ की। और अभी हमने पनीर के छोटे छोटे टुकड़े लिए, ये भी दो से तीन बड़ा चम्मच, दो बड़ा चम्मच हमने स्वीट कॉर्न लिया है और चीज़ लिए है लगभग दो से तीन बड़ा चम्मच। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और फिर डालेंगे इसमें नमक लगभग one four teaspoon, one four teaspoon काली मिर्च पाउडर डाला है इसमें और हाफ़ टी स्पून इसमें चाट मसाला, हाफ टी स्पून इसमें हमने चिली फ्लेक्स डाला है और सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बढ़िया से मिक्स करें और फिर इसमें हमने डाला है दो बड़ा चम्मच मेयोनीज़। अभी हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी फिलिंग बिल्कुल रेडी हो गई है। यहाँ पर मैंने ब्रेड ली है, मैंने ब्राउन ब्रेड ली है, आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। दो ब्रेड की स्लाइस ली है और उस पर हमने हरी चटनी लगाई है जो सैंडविच वाली आती है। और इस चटनी का लिंक ना मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। सैंडविच की चटनी बनाना बहुत आसान है और ये किसी भी सैंडविच पर लगाई जाती है। अभी हमने इसमें दो से तीन बड़ा चम्मच फिलिंग भर दी है इसमें बढ़िया से। ऊपर से हमने और चीज़ लगा दी है और अभी इसको कवर करके सेक लेंगे तवे पर। और तवे पर हमने थोड़ा सा बटर लगाया है और बटर लगा के उसके ऊपर अपना सैंडविच रख देंगे और ढककर लो फ्लेम पर इसको क्रिस्पी होने तक पकने देंगे। एक मिनट बाद देखेंगे कि ये अच्छे से क्रिस्पी हो गया। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो पहले ऊपर बटर लगा दें ताकि दूसरी साइड भी सिक जाए। तो अभी इसको हम पलट देंगे और ये देखिए कितना बढ़िया से क्रिस्पी हुआ। ढककर फिर से एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर हमने उसको भी क्रिस्प कर लिया है। और ये लीजिए हमारा चीज़ी क्रीमी वेज सैंडविच बनकर बिल्कुल रेडी है। और देखिए चीज़ कितना निकल निकल के आ रहा है इसमें, एकदम क्रीमी सैंडविच बनता है ये, बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चे तो इसको फटाफट से खा लेंगे, मांग मांग के खाएंगे। और इतनी सारी इसमें वेजिटेबल भी है तो ये हेल्दी भी है। और ब्रेकफास्ट में आप इन सैंडविच को बनाकर रेडी कर सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स में दे सकते हैं या बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। घर में सभी को ये बहुत पसंद आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। फिर मिलते हैं किसी ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी में।